नमस्कार दोस्तों, मैं विजय आप सभी को स्वागत करते हैं एक और नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। दोस्तों तो ग्राम पंचायतों में जैसा कि आप लोगों को पता होगा, वित्तीय वर्ष 24-25 के लिए gpdp से संबंधित जो है वो आपको eGramswaraj पोर्टल पे ये एंट्री जो है वो आपको प्लान का होना स्टार्ट है और इसका लास्ट डेट भी आपको 31 जनवरी तक रखा गया है। तो उससे रिलेटेड जो है वो आपको जैसे ही आप एंट्री कीजिएगा तो उसमें Theme wise कर दिया गया है। टोटल जो है नौ थीमों पर काम होना है। टोटल ग्राम पंचायतों में आपको एक या एक से ज़्यादा दो थीम जो है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं अपने ग्राम पंचायतों के लिए। तो जो थीम आप सेलेक्ट किए हैं उसमें जो है ये टाइड का 50 परसेंट आपको एक्टिविटी लेना पड़ेगा और 25 परसेंट अमाउंट जो है वो आपको सेलेक्टेड थीम से जो आप थीम सिलेक्ट कीजिएगा उससे आपका अमाउंट जो है वो यूज होना चाहिए Untied का 25 परसेंट। तो इस तरह से जब आप एंट्री कीजिएगा gpdp का प्लान तो उसमें जो है वो थीम से संबंधित कौन सा प्लान कौन से थीम में जाएगा, उसका एक्टिविटी क्या होगा, ये चीज़ जो है वो आपको बहुत प्रॉब्लम होता है। तो उन सारी चीज़ों को लेकर के हम उपस्थित है एक पीडीएफ के माध्यम से, जिसमें आपको जो अधिकतर यूज होते हैं एक्टिविटी योजना उससे संबंधित आपको उसका थीम कौन से थीम में जाएगा, कौन से एक्टिविटी होगा और फोकस एरिया क्या रहेगा, एसेट कैटेगरी क्या रहेगा, सब एसेट क्या रहेगा, ये जानकारी जो है वो आपको आज देने वाले हैं। तो ये Untied में आप देख सकते हैं details of egramswaraj portal, activity name, focus area and asset category untied grant का, यानी Untied का जो मद है उससे संबंधित जो योजना है उसको सबसे पहले देखते हैं। तो यहाँ पे एक नंबर पे आपको सोलर स्ट्रीट लाइट दिख जाएगा। सोलर स्ट्रीट जो लाइट है इसका योजना सभी ग्राम पंचायतों में मैंडेटरी कर दिया गया है कि आपको लेना ही है। तो इस तरह से ये थीम से ये थीम सिक्स में आपको देखने को मिल जाएगा self sufficient infrastructure in village. इसका एक्टिविटी आपको installation of solar power installation और फोकस एरिया आप देख सकते हैं यहाँ पे रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, एसेट कैटेगरी इलेक्ट्रिफिकेशन और सब एसेट जो है वो कैटेगरी यहाँ पे स्ट्रीट लाइट देखने को मिल जाएगा। इसी तरह से दो नंबर की बात करें तो खेल का मैदान उद्यान हो तो वो थीम सिक्स में जाएगा, self sufficient infrastructure in village. और इसके साथ ही ये थीम तीन में भी आपको देखने को मिल जाएगा चाइल्ड फ्रेंडली विलेज में, यानी ये तीन और छः दोनों में भी आप इसको यूजनी यूज एक्टिविटी कर सकते हैं, एंट्री कर सकते हैं। तो इस तरह से इसका एक्टिविटी की बात करें तो आपको construction maintenance upgradation of gym youth club child friendly park और तीन ई आपको देखने को मिल जाएगा। इस तरह से construction and maintenance of children park आपको थीम तीन में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट इसकी फोकस एरिया की बात करें तो मेंटेनेंस ऑफ कम्युनिटी सिस्टम और वोमेन तीन नंबर में आप जाइएगा तो वोमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट करके आपको देखने को मिल जाएगा। एसेट कैटेगरी की बात करें तो रेक्टेशनल एक्टिविटीज़ और सब एसेट में प्लेग्राउंड पार्क जो है वो देखने को मिल जाएगा। इस तरह से नेक्स्ट तीन नंबर की बात करें तो खुला जिम की व्यवस्था अगर आपके ग्राम पंचायत में हो रहा है तो थीम सिक्स में, थीम सिक्स में ही ये एंट्री होगा। Self sufficient infrastructure in village और एक्टिविटीज इसका construction maintenance upgradation of gym youth club child friendly park करके आपको देखने को मिल जाएगा। फोकस एरिया की बात करें तो मेंटेनेंस ऑफ कम्युनिटी सिस्टम और एसेट कैटेगरी इसका रेक्टेशनल एक्टिविटीज़ करके आपको देखने को मिल जाएगा। एसेट सब कैटेगरी आपको स्टेडियम स्पोर्ट क्लब करके आ जाएगा। इसी तरह से नेक्स्ट चार नंबर में आपको देखने को मिल जाएगा आंगनबाड़ी केंद्र। आंगनबाड़ी केंद्र का अगर आपके ग्राम पंचायतों में मरम्मती हो रहा है या निर्माण करवाना है तो उससे संबंधित जो थीम होगा वो थीम सिक्स में ही जाएगा Untied में। और यहाँ पे आपका एक्टिविटी जो है वो देखने को मिल जाएगा। Construction maintenance upgradation bus stand shed ghat graveyard cement cemetery construction maintenance upgradation, इस तरह से आपको ये देखने को मिल जाएगा। तो ये एक्टिविटी ले लेना है। और फोकस एरिया इसका maintenance of community system, asset category इसका रेक्टेशनल फैसिलिटी बिल्डिंग और सब एसेट में आपको यहाँ पे furniture and play material for anganwadi centre anganwadi, इस तरह से आपको एसेट सब कैटेगरी में देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम पाँच नंबर में शवदाह गृह का निर्माण अगर आपके ग्राम पंचायत में हो रहा है तो वो आपको थीम सिक्स में ही जाएगा, self sufficient infrastructure in village और इसका एक्टिविटी जो है वो आपको construction maintenance upgradation of bus stand shed ghat graveyard cemetery करके आपको देखने को मिल जाएगा। इसका फोकस एरिया हेल्थ में जाएगा और एसेट कैटेगरी बिल्डिंग और इसका एसेट सब कैटेगरी में रिलीजन स्ट्रक्चर देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट अगर हम छः नंबर की बात करें, नेक्स्ट छः नंबर में आप देख सकते हैं bus stand auto stand shed का निर्माण, तो ये भी थीम छः में ही आपको एंट्री करना है। और construction maintenance upgradation of bus stand shed ghat graveyard से है ना सीमेंट्री करके आपको ले लेना है इसका एक्टिविटी। और फोकस एरिया में आप देख सकते हैं focus area maintenance of community system, इसका बिल्डिंग और शेड करके आपको देखने को मिल जाएगा bus stand auto stand shed में अगर आप इसको एंट्री करते हैं तो। नेक्स्ट चार दीवारी का निर्माण अगर आप करवा रहे हैं ग्राम पंचायतों में तो construction of retaining walls fencing work जो है वो आपको फेंसिंग वर्क करके देखने को मिल जाएगा इसका एक्टिविटी। और ये थीम छः में ही आपको एंट्री करना है। इसके बाद हेल्थ बिल्डिंग और boundary wall, side wall, retaining wall इसका सब सेट हो जाएगा। इसी तरह से अगर आपके ग्राम पंचायतों में पुस्तकालय का निर्माण हो रहा है तो पुस्तकालय का निर्माण आपको थीम तीन में देखने को मिल जाएगा। चाइल्ड फ्रेंडली विलेज जो है वो थीम तीन है। तो ये कंस्ट्रक्शन और मेंटेनेंस ऑफ लाइब्रेरी और यहाँ पे एजुकेशन हो जाएगा इसका फोकस एरिया। इसी तरह से इसका जेट कैटेगरी है वो आपको एजुकेशन फैसिलिटीज़ और लाइब्रेरी बिल्डिंग जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा सब एसेट कैटेगरी में। इसी तरह से नेक्स्ट की बात करें नौ नंबर में तो प्रवेश द्वार, प्रवेश प्रवेश द्वार का मतलब अगर आपके ग्राम पंचायतों में पंचायत सरकार भवन का ही अगर प्रवेश द्वार जो है गेट है उसका निर्माण करवाना है तो प्रवेश द्वार से संबंधित अगर आपके ग्राम पंचायतों से योजना का एंट्री करने के लिए मिला है तो आपको यहाँ थीम छः में ही लेना है। Construction of retaining wall, fencing work, repair of school door, window, gate facilities करके आपको दिख जाएगा। इसके बाद इसका health education focus area building इसका कैटेगरी हो जाएगा एसेट में, और सब एसेट में आप boundary wall, side wall, retaining wall करके आपको एंट्री ले लेना है। तो इस तरह से ये अनटाइड का जो है वो आपको जो भी योजना जो अधिकतर यूज होता है उससे संबंधित आपको उसका plan, theme, activity, focus area, asset category और एसेट सब कैटेगरी का निर्माण जो कैसे किस में लेना है वो जानकारी हमने दी है। इसी तरह से अगर हम नेक्स्ट टाइड की बात करें तो टाइड में जो आपको नाला से संबंधित हो, यानी टाइड में सैनिटेशन और ड्रिंकिंग वाटर में जो भी यूज होता है उससे संबंधित अगर देखते हैं।
तो दोस्तों अनटाइड तो हो गया, इसके बाद टाइड की बात करें तो details of eGramswaraj portal, activity name, focus area and asset जो है वो आपको कैटेगरी। टाइड की बात करें तो सबसे जो ज़्यादा यूज होता है गली नाली, इसका निर्माण आपको थीम पाँच में clean and green green village करके आपको थीम पाँच नंबर देखने को मिल जाएगा, तो थीम पाँच सेलेक्ट कर लेंगे। इसका एक्टिविटी में आप देख सकते हैं creation of drainage channel for management of grey water drainage construction, focus area इसका सैनिटेशन होगा। और ये asset category liquid waste management ले लेना है। इसके बाद आपको एसेट सब कैटेगरी में आपको ड्रेनेज चैनल देखने को मिल जाएगा, यानी गली नाली का जो है वो निर्माण। नेक्स्ट दो नंबर की बात करें तो यहाँ पे आपको सोख्ता का निर्माण है। सोख्ता जो होता है वो थीम पाँच में क्लीन एंड ग्रीन विलेज में ही आपको देखने को मिल जाएगा। और एक्टिविटी, एक्टिविटी की बात करें तो आपको creation of community compost soak pit for एक ग्रुप ऑफ हाउस होल्ड करके देखने को मिल जाएगा, ये सैनिटेशन में आ जाएगा फोकस एरिया। और एसेट कैटेगरी आपका लिक्विड वास्ट मैनेजमेंट और इसका एसेट सब कैटेगरी में कम्युनिटी सोक पिट ले लेना है। नेक्स्ट तीन नंबर की बात करें तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा विद्यालय में शौचालय एवं पेयजल व्यवस्था का अगर निर्माण करवा रहे हैं तो ये थीम नंबर पाँच में क्लीन एंड ग्रीन विलेज में इसका activity construction of community sanitary complex हो जाएगा। इसके बाद इसका सैनिटेशन फोकस एरिया और एसेट कैटेगरी कम्युनिटी सैनिटेशन और इसका सब एसेट जो है वो आपको सी एस सी यानी इंस्टीट्यूशनल टॉयलेट्स पर प्लान जो है वो आपको एज पर प्लान यहाँ पे देखने को मिल जाएगा एसेट सब कैटेगरी। नेक्स्ट आपको कुआँ का जीर्णोद्धार होता है। कुआँ की बात करें तो थीम नंबर चार में आपको दिख जाएगा। थीम चार में आपको वाटर सुफिशिएंट विलेज करके आपको थीम नंबर चार जो है वो देखने को मिल जाएगा। यहाँ एक्टिविटी की बात करें तो creation of a new source of drinking water ले लेना है एक्टिविटी, इसका फोकस फोकस एरिया आपका इसका ड्रिंकिंग वाटर होगा। और asset category water source and structure और इसमें आपको ये सब एसेट में वेल करके यानी कुआँ देखने को मिल जाएगा। नेक्स्ट आपको सिक्स में चापाकल की बात करें तो थीम चार में वाटर सुफिशिएंट विलेज जाएगा और इसका सेम जो है वो आपको एक्टिविटी देखने को मिल जाएगा, creation of a new source of drinking water, focus area drinking water और एसेट कैटेगरी में आपको वाटर सोर्स एंड स्ट्रक्चर और यहाँ पे हैंड पंप देखने को मिल जाएगा यानी चापाकल का निर्माण। नेक्स्ट सात नंबर की बात करें तो यहाँ पे छठ घाट का निर्माण होता है। छठ घाट जो है वो आपको पानी से संबंधित है यानी ड्रिंकिंग वाटर, तो थीम चार में जाएगा। थीम चार आपको वाटर सुफिशिएंट विलेज और creation of a new rain water harvest tank structure करके आपको देखने को मिल जाएगा। इसके बाद इसका एक्टिविटी, इसके बाद फोकस एरिया ड्रिंकिंग वाटर और इसका जो एसेट कैटेगरी है वो आपको वाटर सोर्स एंड स्ट्रक्चर, यहाँ pond rain water harvest tank जो है वो आपको देखने को मिल जाएगा सब एसेट कैटेगरी। नेक्स्ट अगर बात करें आठ नंबर की तो आठ में आपको देखने को मिल जाएगा खेत को पानी देने के लिए पक्की सिंचाई नाली। तो पक्की सिंचाई नाली अगर आप खेत में पानी देने के लिए करवा रहे हैं तो उसका थीम चार में जाएगा। थीम चार में आपको देखने को मिल जाएगा इसका एक्टिविटी जो है वो आपको थोड़ा लंबा चौड़ा देखने को यहाँ पे दिख मिल जाएगा। Creation of other water recharging structure, recharge pit and shaft, anicut check dam, इस तरह से आपको ये लंबा वाला दिख जाएगा। इसका फोकस एरिया ड्रिंकिंग वाटर ही होगा और यहाँ पे आपको इसका ये एसेट कैटेगरी जो है वो आपको इरेजन सोर्स जो है वो आपको इरेजेशन सोर्स और सब एसेट में जो है वो आपको मिरर इरेजेशन स्ट्रक्चर ले लेना है। नेक्स्ट अगर हम तालाब का निर्माण करवाना चाह रहे हैं अपने ग्राम पंचायत में तो थीम चार में जाएगा, वाटर सुफिशिएंट विलेज, और ये इसका फोकस एरिया जो है वो आपको देख सकते हैं। ये इसका एक्टिविटी अमित सरो अमृत सरोवर पॉन्ड फॉर्म पॉन्ड करके देखने को मिल जाएगा, तालाब का निर्माण। ये ड्रिंकिंग वाटर से संबंधित है फोकस एरिया, और वाटर सोर्स एंड स्ट्रक्चर ले लेना है। इसका सब एसेट में कंस्ट्रक्शन ऑफ पॉन्ड। तो इस तरह से ये जो अधिकतर यूज होने वाली है ग्राम पंचायतों में, उससे संबंधित जो है वो आपको हमने इसका Theme wise जो है वो डिटेल्स बता दिया है। अगर ये आपको पीडीएफ चाहिए तो नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, वहाँ से आप जुड़ के प्राप्त कर सकते हैं। साथ ही अगर आपको कोई भी दिक्कत या कन्फ्यूजन हो तो आप बात भी कर सकते हैं और कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। तो फिर मिलते हैं इसी तरह के और एक नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।